Hey guys welcome back to my channel simple math. आज हम देखने वाले हैं जो चैप्टर टेंथ है class 12th का, उसकी बेसिकली दो प्रॉब्लम्स के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। एक तो है हमारी cross product के और दूसरा है projection. तो फर्स्ट देख लेते हैं हम cross product, ठीक है। cross product मैं अभी आपको प्रॉब्लम करवाऊंगा, पहले उसके बारे में थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ। तो गाइज ये cross product हमारा क्या होता है और कैसे निकलता है। तो गाइज बेसिकली तो आपको दो vector दिए होंगे, जैसे यहाँ पे ए vector है और बी vector है, ठीक है। और वो बोलेगा A vector cross B vector आपको निकालना है। तो गाइज कैसे निकालेंगे, उसका प्रोसीजर क्या है। तो आपको ए vector जैसे कोई मान लो कोई आई और जे और के कैप, ठीक है, ये प्लस में है, और बी vector भी दे रखा है इसमें I cap plus J cap और प्लस के कैप, ठीक है। आप वो कुछ भी दे सकता है इसके अलावा। तो गाइज ये दे रखे हैं vector, ठीक है, दो vector ए बी vector. तो इसका cross product कैसे निकालेंगे, सबसे पहले आपको क्या करना है, आई और जे और के, ये तो हर किसी में ऐसे ही लिखना है, ठीक है। और फिर डिटर्मिनेंट में ऐसे डिटर्मिनेंट का साइन होता है, आपने फोर्थ चैप्टर है उसमें पढ़ा होगा आपने। तो इसके बाद क्या करना है, जो ए vector के जो इसके आई के आगे है, जे के आगे है, के के आगे है, उनको उनके नीचे लिख देना है। यहाँ पे आई के आगे वन है तो आई के नीचे वन और जे के नीचे वन और ये वन। और अब तो यहाँ पे बी vector का लिख लेंगे, तो बी vector के आगे वन है तो इनके आगे वन वन वन। तो गाइस कुछ नहीं करना है, बस इसको जो फर्स्ट रो है हमारी, इस रो के अगेंस्ट हमको इसको एक्सपेंड कर देना है, और फिर जो हमारी vector निकल के आएगा वो हो, हो जाएगा हमारा A vector cross B vector, ठीक है। ऐसे ही सिंपल हम कर लेंगे। अभी हम क्वेश्चन कर लेते हैं इससे रिलेटेड। तो ये है गाइस हमारे पास क्वेश्चन, इसमें कह रहा है हमको find A cross B vector, ठीक है। ए क्रॉस बी vector आपको निकालना है, और जो कि ए vector इसमें दे रखा है और बी vector भी दे रखा है। तो सिंपली हम अपने वाले मेथड से हम इसको निकाल देते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, सबसे पहले डिटर्मिनेंट बनाएंगे, ठीक है, डिटर्मिनेंट बनाएंगे यहाँ पे, और ये इसके आगे क्या लिखेंगे, A vector cross B vector निकाल रहे हैं हम। तो डिटर्मिनेंट बना ली। सबसे पहले क्या लिखते हैं यहाँ पे, आई कैप, जे कैप और के कैप। ए vector के हैं, आई के आगे जो है और जे के आगे जो कुछ भी है और के के आगे जो कुछ भी, उनको उनके नीचे लिख देंगे। तो यहाँ पे आई के आगे वन है, टू और थ्री। अब बी vector का लिख देंगे, तो यहाँ पे थ्री है, टू है और यहाँ पे माइनस टू है, ठीक है। अब मैंने क्या कहा था, यहाँ पे फर्स्ट रो के अलोंग इसको एक्सपेंड कर देना है। तो फर्स्ट रो के अलोंग इसको एक्सपेंड करेंगे। मैंने डिटरमिनेंट सॉल्व करने की वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको ज़रूर जाके चेक कर लेना। तो यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट रो के अलोंग एक्सपेंड करेंगे, यहाँ पे आई आ जाएगा ये, ठीक है, आई आ जाएगा। फिर इसकी रो को ढक लेंगे और इसका कॉलम को ढक लेंगे, बाकी को टू इंटू टू डिटर्मिनेंट में सॉल्व कर देंगे इनको। तो ये हो जाएगा two into two minus four और ये टू थ्री माइनस सिक्स।
अब जे माइनस आता है जे के आगे, इस वाली शेप में माइनस आते हैं, ठीक है। तो जे के आगे माइनस आ गया, बचा क्या है, इसकी रो को ढक लेना और इसका कॉलम को ढक लेना, one into two minus two और थ्री इंटू थ्री नाइन, ठीक है। अब गाइस के को ले लेंगे तो ये हो जाएगा प्लस के, अब के की रो को ढक लेंगे यहाँ पे इसको और के के कॉलम को ढक लेंगे, वन इंटू टू यहाँ पे टू हो जाएगा, minus two three into two ये हो जाएगा सिक्स। तो गाइज ऐसे हम अब इसको सॉल्व कर लेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे थोड़ा सा। तो फोर सिक्स हो जाएंगे माइनस टेन आई और ये प्लस इलेवन जे और ये माइनस फोर के कैप। तो गाइज ऐसे हमारा ये आ गया हमारा A cross A vector cross B vector. तो ऐसे ही आप कोई vector दे रखे हो, बी vector कोई भी दे रखा हो या फिर ए vector कुछ भी दे रखा हो, तो आप इस तरीके से ए क्रॉस बी vector निकाल सकते हो बहुत ही ईजी से। अब देखते हैं हम नेक्स्ट वाला टॉपिक। नेक्स्ट वाला टॉपिक है हमारा projection का। तो projection में क्या है, projection मतलब कि देखो आपको क्वेश्चन में दिए रखेगा कि find projection of A on B vector, ठीक है, ऐसे ऐसे दिए रखेगा आपको क्वेश्चन में। तो गाइज इसका मतलब क्या है, देखो ए vector है, जैसे ए vector कोई ऐसे है, ठीक है, ए vector और ये बी vector ऐसे, तो ये बी vector मान लेंगे और ये ए vector मान लेंगे। तो गाइज ये पूछ रहा है कि projection बताना हमको ए का ऑन बी। तो ए का projection ऑन बी मतलब कि, आ, कि इसकी एक तरीके से शैडो मान लो, तो इसकी शैडो आ रही है जो बी पे, वो हमको बतानी है। तो गाइज इसका सिंपली फॉर्मूला क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, आपको झंझट में पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है वैसे। तो इसका सिंपली फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे होता है A vector dot B vector upon B vector का मैग्नीट्यूड। तो सिंपली ये projection का फॉर्मूला होता है। और जो ये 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 चीज़ होती है, ये होती है हमारी ए vector, यूनिट vector होता है, यूनिट vector निकालने का फॉर्मूला, तो ये हो जाएगा बी कैप। तो यही फॉर्मूला होता है, इस वाले फॉर्मूले का हम क्वेश्चनों में यूज़ कर देंगे जहाँ पे भी हमको projection निकालना होगा। तो क्वेश्चन देख लेते हैं अब हम इससे रिलेटेड। तो गाइज ये हमको क्वेश्चन दे रखा है, इसमें बोल रहा है find the projection of A vector on B vector, ठीक है, ए vector का projection निकालना है ऑन बी vector, और ए vector गिवन है और बी vector भी गिवन है, तो निकाल देंगे projection. मैंने अभी आपको फॉर्मूला बताया है, वो उसी फॉर्मूले का हम यूज़ कर देंगे। यहाँ पे ए vector और B dot product B vector upon में बी vector का मैग्नीट्यूड, तो कर देंगे हम। सबसे पहले फॉर्मूला पुट करेंगे, यहाँ पे A vector on B vector निकाल रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फॉर्मूला पुट करेंगे, ए vector इसको लिख लेंगे I cap minus J cap, फिर इसका डॉट प्रोडक्ट बी vector के साथ I cap plus J cap, अपॉन इसका जो मैग्नीट्यूड है वो लिख लेंगे। यहाँ पे मैग्नीट्यूड का मतलब क्या है, मैग्नीट्यूड भी आपको निकालना सिखा देता हूँ। जैसे अंडर रूट लगानी सिंपली आपको, यहाँ पे जो भी है उनका, जैसे आई के आगे वन है तो वन का स्क्वायर प्लस, ठीक है, और वन के जे के आगे वन है तो इसका वन का स्क्वायर, तो सिंपली ये इसका मैग्नीट्यूड निकल जाएगा। जो बी vector है, बी vector का मैग्नीट्यूड हमने निकाल निकाल लेंगे यहाँ से। तो गाइस शुरू करते हैं इसको। तो आई इंटू आई हो जाएगा वन और माइनस जे और ये प्लस जे, तो ये माइनस वन हो जाएगा, ठीक गाइज। और ये वन का स्क्वायर वन होता है और वन का स्क्वायर वन होता तो, तो अंडर रूट टू आ जाएगा नीचे, तो अंडर रूट टू। तो ये सिंपली गाइज ये वन माइनस वन जीरो होता है, zero by under root two, तो ये आ जाएगा जीरो। तो हमारा आंसर आ गया यहाँ पे जीरो। तो ऐसे ही गाइज आप projection में बहुत ही ईजी से निकाल सकते हो। और गाइज class twelfth से मैथ से रिलेटेड मेरी और वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को प्रेस कर दीजिए। Thank you very much.